साथियों आज अटल सिद्धी की इस धर्ती से बैंग यूपी के युवा साथियों को यहां के हर नागरिक को एक और आगरह करने आया हूँ आजादी के बाद हमने बराबर देखा है आजादी के बाद के वर्षों में हमने सबसे ज़्यादा जोर अधिकारों पर दिया है लेकिन अब जब हम आजादी के 75 साल के और बढ़ रहे हैं आजादी के दिवानों के सपनों को आज अगर हम तोलते हैं तो समय की मांग है कि अब तक भले हमने अधिकारों पर बल दिया हो लेकिन अब वक्त की मांग है कि हमें अपने कर्तव्यों अपने दाईतियों पर भी उतना ही बल देना है ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उपी में जिस तरह कुछ लोगों ने विरोध प्रदेशन के नाम पर हिंसा की सरकारी संपति को नुक्सान पहुचाया वो अपने घर में बैठ करके एक बार खुद को सवाल पूछे क्या उनका रास्ता सही था उनकी प्रभुति योग्य थी जो कुछ जलाया गया बर्बात किया गया क्या वो उनके बच्चों को काम आने वाला नहीं था इस प्रदर्शन में हिंसा में जिन लोगों की मृत्यु हुई जो सामाने नागरिक जख्पी हुए जो पलीस वाले जख्पी हुए उनके और उनके परिवार के लोगों के प्रती पलबरम सोचे क्या बित्ती होगी और इसलिए मैं आगर करूगा कि जूटी अप्राओं में आकर हिंसा करने वालों को सरकारी संपति तोडने वालों को मैं बहुत आगर से कहना चाहूँगा कि बहतर सडक, बहतर ट्रांस्पोर्ट सिस्ट्रिम उत्तम सिवर लाइन नागरीकों का हक है तो इसको सुरक्षित रखना साफर सुथरा रखना भी तो नागरीकों का दाईत्व है हक और दाईत्व को हमें साथ साथ और हमेशा याद रखना है उत्तम सिख्षा, सुलब शिख्षा हमारा हक है लेकिन सिख्षा के संस्तानों की सुरक्षा, सिख्षकों का सम्मान ये हमारा दाईत्व भी है चिकित्सा सुभीदा हमारा हक है लेकिन डॉक्टरों का सयोग और सम्मान करना हमारा दाइत्व भी है सुरक्षित माहोल मिलना हमारा हक है लेकिन सुरक्षा के लिए जिम्मेदार पुलिस तंत्र के काम को सम्मान देना यहर नागरिक का दाइत्व है हक की एक मर्यादा है दारिया है उसका एक दायरा है सीमा है लेकिन दाइत्व की कर्तव्य की भावना बहुत ही व्यापक है साथ क्यों ये भावना नागरिकों के साथ साथ सरकार के लिए सरकार के हर तंत्र के लिए भी उतनी ही जरूरी है सरकार का दाइत्व है ये है कि वो पांच साल के लिए नहीं बलकि पांच पिडियों को ध्यान में रखते हुए अपना काम करने की आदत बनाएं मुझे संतोज है कि यूपी सरकार अपने इस दाइत्व को निभाने का भरपूर प्रयास कर रही है हम अपना दाइत्व निभाए अपने लक्षों को प्राप्त करे यही सुशासन और यही आज का दिवस अटल जी को स्बरण करते हुए हम लोगों का संकल्प होना चाहिए यही जनता की अपेक्षा है यही अटल विहारी वाजपाई की हम सब को सिख्षा है